Finally A eight royal pass is here. भाई साहब A7 से ना काफी गुना अच्छा ROYAL PASS है ये, मुझे काफी पसंद आया। एंड इसके अंदर जो थीम दे रखी है इन्होंने, पानी वाली थीम, एंड जो रिवॉर्ड्स दे रखे हैं भाई, शॉटगन की स्किन देखो, उसके बाद ओक की स्किन देखो, उसके बाद बोट की स्किन देखो। बोट तो भाई चाहिए थी मुझे क्योंकि मेरे पास कोई भी बोट नहीं है। फटाफट से ROYAL PASS को करते हैं बाय एंड फिर आगे की बातें करेंगे। ROYAL PASS बाय करने से पहले मैं आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा, आपको ये वाला ROYAL PASS कैसा लगा? मुझे तो पसंद आया, बट आप मेरे को कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा, कौन सा रिवॉर्ड आपको सबसे ज्यादा बढ़िया लगा, मेरे को ये भी कमेंट करके बताना। मुझे काफी सारी चीजें पसंद आई हैं इस वाले ROYAL PASS में। तो फटाफट से चलते हैं इस वाले ROYAL PASS को परचेस करते हैं। अपग्रेड पास पे मैं क्लिक करता हूं। जैसे ही आप अपग्रेड पास पे क्लिक करते हो एक एनिमेशन सा आता है काफी प्यारा सा, एंड ये वाली आउटफिट काफी क्यूट लग रही है। बट यार हर बार लड़कियों वाली आउटफिट यार थोड़ा अजीब तो लगता है, लड़कों वाला भी कुछ देना चाहिए। तो हम हमेशा की तरह इलाइट प्लस लेने वाले हैं, तो इलाइट प्लस पे क्लिक करते हैं एंड बूम गाइस, सीधा अपनी हो गई 33 आरपी। कलेक्ट ऑल पे क्लिक करता हूं, बूम गाइस, पहले हमें मिलती है एक आउटफिट, फिर मिलती है यूजी की स्किन, जो कि दोनों ही मुझे काफी पसंद आई है। पहले आरपी वाली आउटफिट तो मैं पहनने वाला हूं, उसके बाद अपने को मछली की स्किन मिलती है, प्लेन की स्किन मिलती है, हेलमेट की स्किन मिलती है, उसके बाद डीबीएस की स्किन, एक मिथिक इमोट, एंड इसी के साथ साथ हमने जितनी भी आरपी परचेज की थी उतने रिवॉर्ड तो मिल गए। अब हम अगर मैक्स करेंगे तो मैक्स करने पे और रिवॉर्ड मिलेंगे। बाकी ये वाला जो इमोट मिला है इलाइट पास परचेस करने की वजह से मिला है, एंड जेट की स्किन भी मुझे इसी वजह से मिली है। तो देख सकते हैं इलाइट पास प्लस लेने का क्या फायदा होता है। इस बार मैं मैक्स नहीं करने वाला ROYAL PASS, उसकी एक वजह है, वो आपको मैं बताऊंगा वीडियो के एंड में। रिडीम शॉप की बात की जाए तो रिडीम शॉप के अंदर अगर आप देखोगे आरपी क्रेट को, भाई साहब कितने सारे ROYAL PASS की ओल्ड चीजें वापस आई हैं। चाहे वो सीजन 13 है, चाहे वो सीजन 10 है, चाहे वो एम वन है, चाहे वो एम टू है, भाई साहब कितनी सारी चीजें वापस आई हैं। तो यहाँ पर कुछ ना कुछ तो भाई तगड़ी चीज मिलेगी ही जब आप आरपी पॉइंट से क्रेट ओपनिंग करोगे तो। मेरे को काफी सही लगी ये वाली क्रेट क्योंकि इसके अंदर काफी सारी पुरानी चीजें हैं जिनमें से कुछ चीजें मेरे पास नहीं है, तो मैं इसकी तो ओपनिंग करने वाला हूं। इसके अलावा आरपी क्रेट के अंदर और क्या-क्या आया आप देख सकते हो। यहाँ पर आधे से ज्यादा चीजें तो भाई यूसी में ही है, बट यहाँ पर आप मटेरियल वगैरह रिडीम कर सकते हो। एंड यहाँ पर और भी काफी सारी चीजें हैं जो कि आप निकाल सकते हो अगर आप निकालना चाहते हो तो। बाकी अपग्रेडेबल गन की बात की जाए जो ROYAL PASS के अंदर मिलती है एस एल आर, मेरे को काफी सही लगी है स्किन। आप देखोगे तो भाई मैक्स करने पे थोड़ी अच्छी लगती है एंड साथ ही साथ किल फीड आ जाती है। अच्छी इस वजह से लग रही है क्योंकि सिर्फ डेढ़ मटेरियल, मतलब एक पूरा मटेरियल एंड छोटे-छोटे 5 मटेरियल अगर आपके पास हैं तो आप इसे मैक्स कर सकते हो। एंड मैक्स करने के बाद आपकी किल फीड तो आएगी कम से कम। तो ये चीज मेरे को काफी सही लगी। अब ROYAL PASS मैंने मैक्स क्यों नहीं किया, हर बार मैं पहले ही दिन मैक्स करता हूं। मैक्स इस वजह से मैंने नहीं किया क्योंकि कल सुबह एक न्यू इवेंट आने वाला है जिसपे अगर मैं ROYAL PASS को मैक्स करूँगा तो उसका फ़ायदा मुझे अलग से मिलेगा। तो उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो आएगी, उस वीडियो का वेट करना। आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.